हेलो फ्रेंड्स, किसी भी देश की इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए कई सारे फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं, लेकिन एक फैक्टर जिसके बिना इकोनॉमिक स्टेबिलिटी और लॉन्ग टर्म सस्टेनेबल ग्रोथ को अचीव ही नहीं किया जा सकता, वो है प्राइस स्टेबिलिटी। कहने का मतलब ये कि अगर किसी देश की इकोनॉमी में गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइसेस लगातार फ्लक्चुएट करते रहें तो इकोनॉमिक ग्रोथ को अचीव करना ऑलमोस्ट नामुमकिन है, क्योंकि ऐसी सिचुएशन में बिजनेसेस और हाउस होल्ड्स अपने स्पेंडिंग डिसीजंस को होल्ड कर लेते हैं। तो ये बात तो साफ है कि इकोनॉमिक स्टेबिलिटी और लॉन्ग टर्म ग्रोथ के लिए हर एक देश को प्राइस स्टेबिलिटी पर ध्यान देना चाहिए। और प्राइस स्टेबिलिटी का सिंपल सा मीनिंग है कि रेट ऑफ इन्फ्लेशन लो और प्रिडिक्टेबल हो, गुड्स एंड सर्विसेज के प्राइसेस में ज़्यादा फ्लक्चुएशंस ना हो, ताकि बिजनेसेस और हाउस होल्ड्स अपने डिसीजंस बिना किसी कन्फ्यूज़न के ले पाएँ और प्राइसेस के फ्लक्चुएशन से अफेक्टेड ना हो। इसका मतलब ये हुआ कि प्राइस स्टेबिलिटी डिपेंड करती है इन्फ्लेशन के ऊपर, और हमारे देश में इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है RBI को। बट इन्फ्लेशन को किस तरह से कंट्रोल किया जाएगा, इसके लिए ये जानने की ज़रूरत है कि इन्फ्लेशन का रूट कॉज क्या है। ये तो हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि इन्फ्लेशन इस बात पर डिपेंड करती है कि गुड्स एंड सर्विसेज की मार्केट में डिमांड कितनी है। अगर डिमांड ज़्यादा होगी तो इन्फ्लेशन ज़्यादा होगी। इसी तरह अगर डिमांड कम होगी तो चीज़ों के प्राइसेस कम होंगे और इन्फ्लेशन भी कम होगी। अब अगर हम लोग बात करें डिमांड की, तो डिमांड डिपेंड करती है परचेजिंग पावर पर। तो अगर हमारी परचेजिंग पावर ज़्यादा है तो हमारी डिमांड भी ज़्यादा होगी, जिससे अल्टीमेटली इन्फ्लेशन भी बढ़ेगा। और परचेजिंग पावर इस बात पर डिपेंड करती है कि हमारे पास पैसे कितने हैं, और हमारे पास जो भी पैसे हैं उसे हम लोग दो पार्ट्स में कैटेगराइज कर सकते हैं, ब्लॉक्ड Money और Liquid money. ब्लॉक्ड Money उस पैसे को कहा जाता है जिसे आप इमीडिएटली कैश में कन्वर्ट नहीं कर सकते। फॉर एग्जांपल, मान लेते हैं कि आपके पास पाँच करोड़ का घर है, तो हम ये कह सकते हैं कि आप एक पैसे वाली पार्टी हैं। बट क्या आप इन पैसों को अपने किसी काम के लिए यूज़ कर सकते हो? अगर आपको कोई पच्चीस लाख रुपए में चार्टर प्लेन ऑफर करे जिसे आप ख़रीदना भी चाहते हो, तो क्या आप इसे ख़रीद सकते हो? आंसर है नो, क्योंकि घर को बेचने में और इस पैसे के इंतज़ाम में आपको महीने लग जाएंगे। इतने में कोई भी इंसान जिसके पास पैसे हैं वो इस चार्टर प्लेन को ले जाएगा। तो सीधी सीधी बात यह है कि ब्लॉक्ड Money से चीज़ें नहीं खरीदी जा सकती, चाहे वो ब्लॉक्ड Money करोड़ों का ही क्यों ना हो। तो आप कहोगे कि मैं इस घर को बेचकर प्लेन खरीद सकता हूँ, इसमें प्रॉब्लम क्या है? तो आपकी बात ठीक है, बट घर को बेचकर जो पैसे आपके पास आएंगे उन्हें Liquid money कहा जाएगा। और यहाँ हम यही कह रहे हैं कि Liquid money से चीज़ें खरीदी जा सकती हैं, ब्लॉक्ड Money से नहीं। इनफैक्ट Liquid money कहा ही उस पैसे को जाता है जो कि आपके पास अवेलेबल है in the form of cash, जिस पर कोई भी रेस्ट्रिक्शन नहीं है।
एक चीज़ और बताता हूँ, मान लो आप मार्केट में घूमने गए, आपको वहाँ पर कुछ चीज़ पसंद आई, आप उस चीज़ को ख़रीद लोगे अगर आपकी जेब में पैसे हैं, बट अगर आप अपना वॉलेट घर पर भूल आए हो तो उस चीज़ को ख़रीद नहीं पाओगे। यानी अगर आपके हाथ में पैसे हों तभी आपके पास परचेजिंग पावर होती है और तभी आप मार्केट में डिमांड क्रिएट करते हो और उसी से होती है इन्फ्लेशन। ब्लॉक्ड Money के एग्जांपल्स हैं फिक्स्ड डिपॉजिट्स, पीएफ, पीपीएफ और Liquid money के एग्जांपल्स हैं फिजिकल करेंसी या कैश। इसके अलावा आपका वो पैसा जो आपने बैंक की सेविंग अकाउंट्स या डिमांड डिपॉजिट्स में रखा हुआ है उसे भी Liquid money ही कहा जाएगा, क्योंकि उस पैसे को आप एटीएम की मदद से कभी भी तुरंत निकाल सकते हैं और खर्च कर सकते हैं। इनफैक्ट अपने फ्रेंड्स को ट्रांसफ़र कर सकते हैं। इस पैसे पर किसी भी तरह की कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है और ना ही आपको इन पैसों को निकालने पर किसी भी तरह की कोई पेनल्टी देनी होती है। तो अब आप क्लियरली इस बात को समझ पा रहे होंगे कि इन्फ्लेशन का कारण ये Liquid money ही है। तो अब अगर आपसे मैं पूछूं कि RBI को अगर इन्फ्लेशन कंट्रोल करना है तो RBI को क्या करना चाहिए? सिंपल सी बात है कि RBI Liquid money की सप्लाई को कंट्रोल करेगी, यानी जो फ्री फ्लोइंग Money है हमारी इकोनॉमी में उसे कंट्रोल करना होगा। इस Liquid money की सप्लाई को कंट्रोल करने के लिए RBI जो रेगुलेटरी पॉलिसीज़ बनाती है उन्हीं पॉलिसीज़ को मॉनेटरी पॉलिसीज़ ऑफ RBI कहा जाता है। और RBI के अंदर इस Monetary Policy को फॉर्मुलेट करने की जिम्मेदारी दी गई है Monetary Policy Committee को, यानी MPC को। यही वो कमेटी है जो हमारे देश की Monetary Policy बनाती है। इस MPC में टोटल सिक्स मेंबर्स होते हैं। इसमें तीन मेंबर्स RBI के होते हैं और तीन मेंबर्स मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस से। इस कमेटी को खुद RBI गवर्नर चेयर करते हैं और इनके अलावा बाकी के जो दो RBI के सदस्य यहाँ पे मौजूद हैं उनमें से एक है RBI के डेप्यूटी गवर्नर और दूसरे हैं एक नॉमिनेटेड RBI ऑफिशियल। अब ये तो बात हो गई RBI की Monetary Policy Committee की। अब हमें यहाँ पर ये भी जान लेना चाहिए कि RBI की Monetary Policy को दो पार्ट्स में क्लासिफाई किया जा सकता है, क्वालिटेटिव Monetary Policy और quantitative monetary policy. Qualitative monetary policy के थ्रू RBI हमारी इकोनॉमी में सप्लाई ऑफ Liquid money को इनडायरेक्टली इफेक्ट करती है, जबकि क्वांटिटेटिव Monetary Policy हमारी इकोनॉमी में सप्लाई ऑफ Liquid money को डायरेक्टली इफेक्ट करती है। अब यहाँ पर RBI द्वारा यूज़ किए जाने वाले सभी क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव मॉनेटरी टूल्स के नाम यहाँ पर आप देख सकते हैं। इन टूल्स को हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Thank you so much for watching and supporting Bookstawa.